Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Kalyan scholarship में आपको कौन-कौन से documents यहाँ पर अपलोड करने होते हैं। मैंने एक वीडियो बता दिया है, ठीक है, बना दिया है, उस पर आपको बतलाया है कि कब जो है स्कॉलरशिप फॉर्म आएगा, कब से आप fillup कर सकते हैं। तो उसकी डेट है 28 तारीख के बाद आप fillup कर सकते हैं। काफ़ी उसमें से डॉट आए लोगों के, ठीक है, कमेंट्स आए, ठीक है, तो उसमें क्या उसको भी क्लियर कर दूंगा। तो सबसे पहले बतला दूँ सर्टिफिकेट का लेके, तो सर्टिफिकेट आपकी अप्रैल की बनी होनी चाहिए, उसके बाद बनी है तो आपका हर सर्टिफिकेट यहाँ पर वैलिड है, अपनी इनकम, ठीक है। और 2 साल यहाँ पर चलता है रेसिडेंस और कास्ट सर्टिफिकेट, और इनकम हर साल आपकी नहीं बनेगी, ठीक है। तो इनकम सर्टिफिकेट आपकी हर साल नहीं बनेगी और इनकम सर्टिफिकेट अप्रैल के बाद बननी चाहिए। तो यहाँ पर न्यू स्टूडेंट जो है वो है उनको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, और जो पुराने स्टूडेंट है वो भर रहे होंगे उनको सिंपली यहाँ पर लॉगिन करना पड़ता है अपनी आईडी में जाकर। फिर एक फॉर्म आएगा लंबा सा, यहाँ पर काफ़ी डिटेल्स आपसे मांगा जाता है, आपने मैट्रिक कहाँ से करी, आपने कौन किस कॉलेज में करा, आपने किस कॉलेज से पढ़ रहे हैं, ठीक है, और पेरेंट्स क्या करते हैं, पेरेंट्स का ऑक्यूपेशन क्या है, मदर नेम, फादर्स नेम, काफ़ी लंबा डिटेल्स आता है। उसके बाद आपको जो है अपलोड करने के लिए बोला जाता है यहाँ पर documents, documents यहाँ पर अपलोड करने के लिए बोला जाता है, और उसमें बहुत सारे चीज़ इंक्लूडेड है। टोटल यहाँ पर 10 चीज़ों को आपको अपलोड करना होता है। वो 10 चीज़ें क्या हैं, आप अगर, अ, पेन है आपके पास तो नोट्स कर सकते हैं, ठीक है, या आप अगर लॉगिन करेंगे तो आपको पता होगा। तो अगर आप स्कॉलरशिप भी भर रहे हैं तो ये चीज़ें आपके पास रहनी ज़रूरी है। सबसे पहले आपकी फ़ोटो लगेगी, स्टूडेंट फ़ोटो, ठीक है, पासपोर्ट साइज फ़ोटो को स्कैन करके आपको अपलोड करना पड़ता है। इनकम सर्टिफिकेट मस्ट है, इसी के बेसिस पे आपको यहाँ पर स्कॉलरशिप मिल रहा है, याद रखिएगा। इनकम सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ता है। उसके बाद जो है कास्ट सर्टिफिकेट, क्योंकि ये कास्ट बेस्ड स्कॉलरशिप है तो कास्ट आपको यहाँ पर जो है अपलोड करना पड़ेगा कास्ट सर्टिफिकेट। दूसरा है रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट। ये क्यों लगता है रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, तो मैं बतला दूं, यहाँ पर रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट इसलिए लगता है क्योंकि ये सिर्फ झारखंड के स्टूडेंट वालों को ही दिया जा रहा है, जो झारखंड से बिलोंग करते हैं उन्हें ही मिल पाएगा, ठीक है। तो रेसिडेंस होना आपके पास ज़रूरी है, जब आपके पास रेसिडेंस सर्टिफिकेट नहीं है तो आप यहाँ पर fillup नहीं कर पाएंगे। फिर आपको जो है बोनाफाइड सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ता है। बोनासाइड, बोनाफाइड सर्टिफिकेट क्या है? बोनाफाइड जो है वो प्रूफ रहता है कि आप इस कॉलेज पे पढ़ रहे हैं, ये कॉलेज या स्कूल से ही आपको दे सकती है, किसी के पास और अथॉरिटी नहीं रहती है कि वो बोनाफाइड आपको दे दे। उसमें फ़ी डिटेल्स वगैरह भी रहता है, बहुत बार देखा गया है कि फ़ी डिटेल्स नहीं रहते, तो उसमें क्या कीजिए, फ़ी जो आप fillup करते हैं तो बोनाफाइड के साथ जो है क्लिक कीजिए उस फोटो को और स्कैन करके जो है उसे अपलोड कीजिएगा। प्रीवियस ईयर के मार्कशीट, यहाँ देखिए परसेंटेज भी देखा जाता है, ठीक है, परसेंटेज देखा जाता है कि कितना परसेंटेज है आपका, 50% रहना चाहिए, उससे पहले आपको नहीं मिलने वाला। तो यहाँ पर जो है 50% आपके मस्ट है, 50% है तो आपको ही स्कॉलरशिप मिलेगा। तो प्रीवियस ईयर के मार्कशीट जो है आपको अपलोड करने हैं, ठीक है। तीसरा यहाँ पर जो है और एक बात है क्या है यहाँ पर, तो बैंक पासपोर्ट यहाँ पर आपको बैंक जो है पासबुक जो होता है उसे आपको अपलोड करना है, क्योंकि आपका जो पैसा आएगा वो बैंक पासबुक में आएगा, ठीक है। टोटल यहाँ पर नौ जो है नौ documents आपने आपको अपलोड करने हैं। उसके बाद जो है जितने आपने डिटेल्स वहाँ पर फिलअप किया था उसका एक हार्ड कॉपी आता है, ठीक है। एक हार्ड कॉपी आपको रिलीज कर दी जाएगी कि देखिए मैच कीजिए, वहाँ सब कोई इन्फॉर्मेशन सही है, तो आप देखेंगे हाँ एक पेज निकलेगा जिस पे आपकी फ़ोटो होगी, आपके आधार कार्ड नंबर, आपने जितने डिटेल्स दिए हैं वो सब कुछ रहेगा और नीचे वहाँ पर जो है साइन का ऑप्शन रहेगा और बोला जाएगा कि आ, अगर आप फ्रॉड कर रहे हैं तो आपके अगेंस्ट कोई एक्शन लिया जा सकता है, लीगल एक्शन, ठीक है। तो वो रहेगा, उस पर साइन आपका चाहिए और आपके पेरेंट्स का चाहिए, ठीक है। तो उसे आपको जो है साइन करके वहाँ पर सबमिट करना होता है। तो वो ये जब हो जाएगा आखिर में, तो आखिर में वो हार्ड कॉपी, हार्ड कॉपी आपकी स्कैन को करके उसको भी सबमिट करनी होती है। बहुत बार उसे कॉलेज से भी साइन लेना पड़ता है, ठीक है। तो इस हर जगह ऐसा नहीं रहता, बहुत जगह बिना साइन के भी चल जाता है। पर सारे documents जो है आप एक बार कॉलेज में जमा कर दीजिएगा उनकी फ़ोटोकॉपी, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये जो है दस आपको यहाँ पर स्कैन करके अपलोड करने हैं documents जो है बहुत ज़रूरी है, उसके बिना आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा। तो मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, स्टूडेंट जो है photo, income, caste, resident, bonafide, previous year के मार्कशीट, बैंक पासबुक और स्कैन कॉपी ऑफ एप्लीकेशन, ठीक है। तो ये आपको जो है ये करना है आपको अपलोड। और ये देखिए डेट जो है, डेट बहुत लोग पूछ रहे थे डेट एक्सटेंड करेगी, तो मैं बता दूं हाँ डेट चांसेस से एक्सटेंड करेगी, क्योंकि पंद्रह दिन बहुत कम होता है, क्योंकि बहुत लोगों ने अभी अप्लाई किया होगा इनकम सर्टिफिकेट या कास्ट और रेसिडेंस के लिए। Thanks for watching, best of luck. Share कर दीजिएगा फ्रेंड के साथ ताकि उन्हें भी कोई प्रॉब्लम ना हो।